हलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का आज के हमारे मनिशा कीचन में तो दोस्तो आज हमारे कीचन में गोईठा बनने जा रहा है बहुत दिन हो गए थे गोईठा बने तो आज सब का मन है कि गोईठा बन जाए और सबको खाने में मज़ा आ जाए तो गोईठा बनाने के लिए कि दोस्ते हम अपने किछन में साऍ तया कि रख दिए हैं ज़ीए चलते हैं और शल्दी से बनाते हैं यहां पर देखिए शाजन और मम्मिन ऊच्छा बनाने में बहुत ही जोरो सोरे लपटे हुए है यह देखिए और यहाँ पर देखिए दोस्तों गूइठा बनाने के लिए चना का दाल और उरत का दाल भी गोए यह अच्छे से फूल गया है तो भी मैं चल रही हूं इसको पीछने तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कि यह सूरण है सुरन को काट कर मम्मी इसमें नमक और हल्दी जो है कि मिला रही है ये देशी सुरन है इसकी सब्जी बनेगी ये देखें नमक हल्दी इसमें पोथ कर थोड़ा सा धूरुप दिखाएंगी इसके बाद हम लोग इसकी सब्जी बनेगी तो देखिए दोस्तों इतना डाल हम पीस लिए हैं अब हम इसको थाली में उठा लेते हैं अब ही और दाल बच्छी भी है तो इसको भी हम थोड़ा थोड़ा रखके इसी तरह से पीस कर त्यार कर लेते हैं तो देखिए दोस्तों यहां पर है चावल का आटा इसमें हम थोड़ा सा जो है की मिलाएंगे गेहूं का आटा ताकि यह गोईठा जो बने वो मुलायम बने और यहां पर देखिए दोस्तों यह जो है की उरत का दाल और चाना का दाल पीस लिए हैं और यह अधरक लैसुन का पेश्ट है और यहां पर है हल्दी देखिए इस टापिंग में सारे मसाले पड़ गए है इसमें हल्दी पॉडर पड़ा है नमक पड़ा है और हिंग जीरा का दोस्तो पेश्ट पड़ा है खुस्बू बहुत अच्छी है रही दोस्तो इधर मनीशा जी भी अपना चावल काटा तयार कर ली है दोस्तो आज मज़ बड़ा ग्या प्ड़ा अर इसमें अब डाला जा रहा है पानी इसे में फारा को पानी में पकाया जाएगा दोस्तो आ था इन सब्सक्राइब करके इसका चकवा बना रही हूं यह दूखिए इस त्यल से घिराई और इंदम पतला घिराई बना रही हूं दोस्तों यह देखिए कुछ इस तरह से और मम्मे इधार जोए कि स्टफिन को भर-भर के रख रहे हैं बना बड़ा-बड़ा पतिल पतिल बनाए कि कुछ का मही माजा नमाजी बहो करें तब का बढ़ी हां लोई बनाईएगा मनिशा जी अरे बढ़िया तो बना रहे हैं तो अभी कोई अधर चकई बनाके लोई बना दी हैं और मम्मी इधर स्टफिंग को भरके एक ठाली में रखती जा रही हैं तो देखिए दोस्तों इतना कोई ठाम लोग बनाखर तयार कर लिए हैं और चलिए यह ठुटन को खुलते हैं देखते हैं इगर देखिए पानी भी जोए कि खौलने लगा है तो इस खौलते हुए पानी में हम गोईठा को डालेंगे दोस्तों एक-एक करके डालेंगे गोईठा और देखिए गोईठा को इसी तरह से जोवे की पानी में पकाया जाता है यह खाने में बहुत ही पढ़िया लग्या लगत लोग लोग इसे जो कि फारा भी बोलते हैं बहुत लोग पानी पंडुब्डी भी बोलते हैं और कहीं कहीं से पाने में का दुलहा भी बोलते हैं और दोस्तों आप क्या बोलते हैं कमेंट में लिखके बताईएगा हम लोग तो इसे गोईठा के नाम से यह जानते हैं एक्टर दोस्तों हमारे क्या इसे गोईठा लोग कहते हैं गोईठा बाइट केक खा गोईठा अब लिए इसको भी डाल देते हैं देखिए दो बार का गोईठा हम बारी बारी से करके डाले हुए हैं और यह तीसरी बार जहकी डाल रहे हैं वह लोग इसी तरह से बनाते हैं चला दोने केक्स को देखिए यह पतला वाला जो भाग है बस इसी से हलका सथ देखिए लग तो नहीं रहा है देखिए ममी आप चला की देखिए चला देखिए कि ऐसी ही हम लोग बना रहे हैं इसमें आधा पक गया है आधा कच्चा रहेगा नहीं न सब पक जाएगा ना जो पहले का है वो ज्याधा पक जाएगा ना यहीं तो दोस्तों इसमें खासियत है देखिए कुछ गोईठा इसमें जो है 15-20 मिट पहले कहीं पक रहे हैं और कुछ आभी पढ़ रहे हैं लेकिन सभी दोस्तों अच्छे से पकेंगे जो देखिए दोस्तों दोनों चुले पे जो है कि कढ़ाई और पुकर चड़ गया है और इधर जो है कि हम सब्सक्राइब बना रहे हैं और इधर गोईठा हमारा के लिए दोस्तों हम बना रहे हैं देशी सूरन की सब्जी दोस्तों तेल बढ़िया से जो है कि गरम हो गया है अब हम इसमें ये कटे हुए सूरन को डाल कर पहले फ्राई करेंगे कि देखिये सब्सक्राइब को डाल दे हैं तो अब फोड़ा सबिचा हुए है दो बार में इसे चानेंगे इसको हम चलाते हुए फ्राई कर रहे है उब 2 अ अ इस तो देखिए दोस्तों ये फ्राइ औह जो गया है इसको हम धाले में निकाल लेते हैं तो तो देखिए दोस्तों यह आलू भी हमारा फ्राई हो गया है देखिए इसका कलर एक्टम गोल्डेन आया है देखिनों बहुत फुरत लग रहा है अब चलिए इसको भी आम इसी थाले मी निकाल देते हैं इसमें की हम सुरन फ्राई किये हुए है यह देखिए अब हम इसमें डाल देते हैं एक शूप की लाल मिर्स अब इसको हलका सा चला लेते हैं तो देखिए तेज पत्ता का कलर चेंज हो गया है अब हम इसमें डाल देते हैं कटी हुई कतिल भी प्याज डाल देते हैं दोस्तों तो यह दिला पराव जाथ है प्याज को अलका सब भूल लिये हैं अब हम इसमें डाल देते हैं आग्रट लश्म और हराम निर्स का बना हुए देखिए इसको आप देखिए में खूतो हुए है दर्दरा अग्रट आपकर हुआँ और यह देखिए दोस्तो मम्मी और मनिशा जी मिलके खणा आज का बना रही हैं साम का और मम्मी टमाटर काट रही हैं took too दोस्तो गर मभीन होती दोस्तो तो आजना की रेश्पी तो मुझे लगहरा है नहीं बन पाता मूर्मी ने सारा काम इतना किया है मेनेजमेंट तभी मनिशा जी आज गविठा बना पाई है सही से और दस्तों इनको अतना नहीं बनाने अताच्छे से मम्मी बताती है तब आता है इनको और देखिए सबजी विजल रही है और इधर देखिए दोस्तों मसाला तयार कर रही है मेनिशा जी हल्दी पाउडर मिर्च पाउडर थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी शी गरम मसाला के साथ ये मसाला बनके तयार है तो देखिए दोस्तों इसमें हम डाल देते हैं तामाटर गलने के लिए दोस्तों, इसमें हम डाल देते हैं स्वार कें स्वार नमग इसको चला देते हैं देखिए दोस्तों, आलो और शूरन को मसालो के साथ बढ़ियां से जड़की भूम ली रहे हैं देखिए एकड़म मस्त से भूना गया है अब हम चलिए इसमें ग्रेवी के साथ पानी डाल देते हैं वुह अब है यह दो सब्षबजी जो तर्म प्रेवी को श समयंबां गॉर्षबर, अट वर्य दोस्तों ऑस्टों अज को तयार देते हैं तत जार्ण कि सब्षी देस्टा रहा ओवांग और इसके साथ खाने के लिए हम गोइठा बनाए हैं ये देखे गरमा गरम गोइठा हमारा तयार है आप लोग भी आजएगे खाने के लिए ये दिखे एकदम मस्त चूले पर देशी गोइठा बना हुआ है और ये रही दोस्तो गरम गरम अभी चूले पर ये सूरन की सबजी वाव क्या लाह जवाब सूरन की सब्जी है दोस्तो देखते ही मुमें पानी आ जा रहा है और मैं बता दो दोस्तो कि ये सूरन की सब्जी और गोइठा हमारे ससूर जी को बहुँ ज़्यादा पसंद है उन्ही के खाने पर ये जो है कि गोइठा और सूरन की सब्जी बन रह और इसमें से दोस्तों गरम-गरम गुईठा निकालते हैं अभी तो काफी गरम है दोस्तों कि अभी छूलेती है और इसको हम निकालते हैं वाव क्या बात है अभी दोस्तों इस गुऋंठा को पकाने में निकिए एकडम मस्त से कुइठा पका है और पानी विल्कुल नहीं है अनदर फुर्वा एकडम पानी शूइब घ्या है और यह तो एकडम खाने में सोनाहट लगे में बहुत है अच्छा लगेगा चलिए दोस्तों पापा को देते हैं खाने के लिए और आज का वीडियों आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा अगर वीडियों अच्छा लगे तो वीडियों को लाइक कर दीजिए चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्काइब कर दीजिए अब ह